Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं lipids के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के बारे में। तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की तरह जो लिपिड होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल होते हैं हमारी बॉडी के अंदर और बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस को प्ले करता है लिपिड। ठीक है, तो जो लिपिड होते हैं उन्हें हम ट्रू पॉलीमर नहीं कह सकते, क्योंकि जो लिपिड है वो एक मोनोमर या सिंगल मोनोमर से मिलकर के नहीं बनता है, ये डाइवर्स ग्रुप से मिलकर के बनता है। तो जो लिपिड लिपिड है वो क्या है, diverse group of hydrophobic molecule. Hydrophobic आपको पता है वाटर हेटिंग, यानी कि जो वाटर के अंदर डिजोल्व नहीं रहते, डिजोल्व नहीं हो सकते, सोल्यूबल नहीं होते, इनसोल्यूबल होते हैं। ठीक है, तो जो लिपिड है वो क्या है, diverse group of hydrophobic molecule. Hydrophobic molecule का ही डाइवर्स ग्रुप होता है लिपिड। अब हम बात करते हैं लिपिड के types क्या होते हैं। तो लिपिड के क्या क्या टाइप है, fat, phospholipid, steroids, wax and certain pigment etcetera. ठीक है, तो ये कुछ टाइप है लिपिड के। अब हम बात करते हैं कॉम्पोजिशन, यानी कि किससे मिलकर के बनता है lipid. Organic molecule composed of hydrocarbon, hydrogen and oxygen. तो जो लिपिड है उसमें क्या क्या प्रेजेंट रहेंगे, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, ये अबेंडेंट होंगे, यानी कि ज़्यादातर आपको हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन देखने को मिलेगा, लेकिन कभी-कभी नाइट्रोजन और फॉस्फोरस भी प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, तो जो लिपिड है वो क्या है, एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है और उसमें क्या-क्या प्रेजेंट है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कभी-कभी नाइट्रोजन और फॉस्फोरस भी प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती हैं लिपिड की। प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो दे आर नॉन पोलर, मतलब ये इनसोल्यूबल रहेंगे वाटर के अंदर। ठीक है, they are non polar, insoluble in water and soluble in organic solvent. ठीक है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर ये सोल्यूबल होंगे। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर क्यों है, क्योंकि ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है। ठीक है, तो लाइक डिजोल्व लाइक, मतलब ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर डिजोल्व रहेंगे। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट जैसे कि एसीटोन और अल्कोहल में ये सोल्यूबल होंगे। नेक्स्ट है they contain hydrogen and carbon bond. तो ज़्यादातर जो लिपिड है उसके अंदर हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में आपको बॉन्ड दिखाई देगा। हाइड्रोजन कार्बन यहाँ पे बॉन्ड प्रेजेंट रहेगा, किसके बजाय, ओ एच ग्रुप के बजाय यहाँ पे हाइड्रोजन कार्बन बॉन्ड प्रेजेंट रहेगा। तो ये जो हाइड्रोजन कार्बन बॉन्ड है इसकी वजह से क्या होगा, ये जो प्रोटीन है और कार्बोहाइड्रेट है उसके कंपेरिजन में एनर्जी जो है ज़्यादा स्टोर रहेगी। Store more energy than protein and carbs. Carbohydrate और प्रोटीन के कंपेयर में जो lipids हैं उसमें एनर्जी ज़्यादा स्टोर रहेगी। क्यों रहेगी, क्योंकि जो ये ग्रुप हमने अभी डिस्कस किया हाइड्रोजन कार्बन, इसको जो जब ये ब्रेक होगा, ठीक है, जब इसका ब्रेकडाउन होगा तो एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगी। ठीक है, तो इस वजह से हम ये बोल सकते हैं जो लिपिड है उसमें store more energy than protein and carbs, ठीक है। नेक्स्ट है basically composed of fatty acid. अभी हमने ये देखा था कि जो लिपिड होते हैं वो ट्रू पॉलीमर नहीं होते हैं, क्योंकि एक तरीके के या सिंगल तरीके के मोनोमर से मिलकर के नहीं बनाते। लेकिन फिर भी अगर आपसे कोई पूछ ले कि इसका जो यूनिट होगा वो क्या होगा, तो हम ये बोल सकते हैं कि फैटी एसिड से मिल कर के बनता है लिपिड, ठीक है, कंपोज्ड ऑफ फैटी एसिड। अब हम पढ़ते हैं types. आपने लिपिड के अक्सर types देखे होंगे, बहुत बार हमने पढ़ा है फैट्स के बारे में। तो फैट्स क्या होते हैं, किससे मिलकर के बनते हैं? Fat they made up of glycerol and fatty acid. तो जो फैट होते हैं वो किससे मिलकर के बनते हैं? ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड से मिलकर के बनते हैं फैट्स। <coughs> सॉरी, तो इसमें अगर ग्लिसरॉल की हम बात करें तो ग्लिसरॉल में क्या प्रेजेंट है? OH ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। तो ग्लिसरॉल में OH ग्रुप प्रेजेंट है, यहाँ पे OH आपको दिखाई दे रहा है, थ्री कार्बन चेन यहाँ पे प्रेजेंट है और OH ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये क्या है? पोलर होगा। पोलर है मतलब सोल्यूबल होगा वाटर के अंदर, ठीक है। पोलर जो है सोल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, नॉन पोलर क्या होते हैं? इनसोल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर। तो जो ग्लिसरॉल है वो क्या है? सोल्यूबल होगा वाटर के अंदर, ठीक है। दूसरा हम पढ़ते हैं फैटी एसिड के बारे में। फैटी एसिड क्या है? यहाँ पे क्या है? कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे OH ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये क्या है? ये है कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है और एक लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन यहाँ पे प्रेजेंट होती है। ज़्यादातर आपको 16 टू 18 कार्बन चेन यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है। कभी-कभी आपको 4 टू 30 कार्बन भी प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपको 16 टू 18 कार्बन चेन यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है। इस तरीके से लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन है यहाँ, चेन है यहाँ पे, और ये है फैटी एसिड का structure, ठीक है। तो जो फैट होते हैं वो क्या होते हैं? Glycerol, made up of glycerol and fatty acid, ठीक है। ग्लिसरॉल का structure हमने डिस्कस किया, फैटी एसिड का हमने structure डिस्कस किया। अब जो ये लॉन्ग चेन है फैटी एसिड की अगर हम बात करें तो जो लॉन्ग चेन है इसका भी फर्दर types हम पढ़ने वाले हैं, ये जो है आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं type of fatty acid. Type of fatty acid में हम पढ़ने वाले हैं saturated fatty acid and unsaturated fatty acid के बारे में। तो जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है वो क्या होते हैं? Which contain all single bond. तो जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है उसमें केवल और केवल सिंगल बॉन्ड ही प्रेजेंट रहेगा और वो कैसे होंगे? सॉलिड होंगे रूम टेम्परेचर पे। हमने जो structure डिस्कस किया था फैटी एसिड का कुछ इस तरीके से, यहाँ पे सी डबल कार्बन जो है डबल बॉन्ड प्रेजेंट है oxygen and O H group यानी कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है और ये हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन चेन इस तरीके से प्रेजेंट है, ठीक है। इस तरीके से हमने रिप्रेजेंट किया है इसको। और ये जो हाइड्रोकार्बन चेन है यहाँ पे क्या होगा, केवल और केवल सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है, एक ही बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। रूम टेम्परेचर पे कैसा होगा, सॉलिड होगा, ठीक है। तो ये हो गया सैचुरेटेड फैटी एसिड। अगर हम बात करें अनसैचुरेटेड फैटी एसिड की, तो यहाँ पे क्या होगा, दो those fatty acid which contain at least one double bond in hydrocarbon chain, ठीक है। तो ऐसे फैटी एसिड जिसमें जो हाइड्रोकार्बन चेन है वहाँ पे क्या होगा, डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो ये क्या है, ये अनसैचुरेटेड फैटी एसिड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे at least one double bond present है। एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम एक डबल बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट डेफिनेटली रहने वाला है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड के अंदर। हमने बात की थी जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है वो कैसे होते हैं, सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर पे। वहीं पे जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है वो लिक्विड होते हैं रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। तो ये डिफरेंस है अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड फैटी एसिड के अंदर, ठीक है। आपने एक अक्सर प्रोसेस सुना होगा कि वेजिटेबल ऑयल जो है वो कन्वर्ट कर दिया जाता है वेजिटेबल घी में। किस तरीके से? वेजिटेबल घी जो है, वेजिटेबल ऑयल जो है वो क्या है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, रूम टेम्परेचर पे लिक्विड रहता है, यानी कि यहाँ पे double bond at least present रहेगा, वन डबल बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो वेजिटेबल ऑयल है वो वेजिटेबल घी में कन्वर्ट कर दिया गया, इट मीन्स यहाँ पे क्या हुआ, एक हाइड्रोजन ऐड कर दिया गया और ये जो डबल बॉन्ड है ये हट गया और ये जो वेजिटेबल ऑयल था वो वेजिटेबल घी में कन्वर्ट हो गया। और रूम टेम्परेचर पे सैचुरेटेड फैटी एसिड कैसे होते हैं, सॉलिड होते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही जनरल सा प्रोसेस है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि किस तरीके से फैट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ग्लिसरॉल प्रेजेंट है, ये ग्लिसरॉल का structure है, ठीक है। OH ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है और ये हमने लिया है फैटी एसिड की चेन यहाँ पे प्रेजेंट है। तो एक ही यहाँ पे ग्लिसरॉल प्रेजेंट है, ठीक है, एक ही ग्लिसरॉल यहाँ पे प्रेजेंट है और थ्री फैटी एसिड चेन यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। ये कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है, ये जो है कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है। तो फैट का फॉर्मेशन अगर हम देखें तो किस तरीके से होता है, ये जो हाइड्रोजन है, ठीक है, ये हाइड्रोजन और OH ग्रुप मिलकर के क्या रिलीज कर देंगे, वाटर यहाँ पे रिलीज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, वाटर रिलीज हो रहा है, मतलब यहाँ पे क्या है, ग्लिसरॉल ग्रुप है और थ्री फैटी एसिड की चेन यहाँ पे एक ग्लिसरॉल से आकर के जुड़ रही है और यहाँ पर three molecule of water release हो जाएगा, ठीक है। सॉरी, नेक्स्ट यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा हो रहा है कि ये जो ऑक्सीजन है ये जुड़ जाएगा किससे, कार्बन से। ये जो बॉन्ड बन रहा है, ये जो एक तरीके से लिंकेज आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं एस्टर लिंकेज। जैसे कि हमने कार्बोहाइड्रेट में पढ़ा था ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड वहाँ पे बन रहा था, प्रोटीन में हमने पढ़ा था पेप्टाइड बॉन्ड वहाँ पे फॉर्मेशन हो रही थी। उसी तरीके से अगर हम लिपिड की बात करें तो यहाँ पे एस्टर लिंकेज की फॉर्मेशन होती है। तो यहाँ पे क्या हुआ, इस तरीके से ये हम बात करें तो ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल का यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया है, वो एक एग्जाम्पल है फैट का, और यहाँ पे वाटर जो है रिलीज हो गया है। हमने पढ़ा था कि जब भी किसी रिएक्शन में वाटर जो है रिलीज होता है, हम उसको डिहाइड्रेशन रिएक्शन बोलते हैं। और यहाँ पे एक लार्ज मॉलिक्यूल हो बन रहा है, जब वाटर रिलीज हो रहा है तो इसे हम कंडेंसेशन, कंडेंसेशन रिएक्शन भी बोलेंगे, ठीक है, जो हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था। तो इस तरीके से यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया है फैट का, यानी कि ट्राइग्लिसरॉल का यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया। अब हम पढ़ते हैं फॉस्फोलिपिड के बारे में। फॉस्फोलिपिड क्या होते हैं, नाम से आपको समझ आ रहा होगा, यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे प्रेजेंट होगा, वन ग्लिसरॉल, ठीक है, तो एक ग्लिसरॉल यहाँ पे प्रेजेंट है, दूसरा टू फैटी एसिड। अभी हमने देखा था यहाँ पे थ्री फैटी एसिड प्रेजेंट है, वन टू थ्री, ये पूरी फैटी एसिड यहाँ पे प्रेजेंट रहेगी। मैंने यहाँ पे आर ग्रुप लगाया है, ये हाइड्रोकार्बन चेन यहाँ पे जो है कंटिन्यू रहेगी, ठीक है। तो ये तीन फैटी एसिड यहाँ पे प्रेजेंट है, लेकिन फॉस्फोलिपिड में क्या है, सिर्फ दो ही फैटी एसिड प्रेजेंट रहेंगी, ठीक है। तीसरा क्या रहेगा, फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। तो जो फॉस्फोलिपिड है उसमें क्या होगा, एक तो ग्लिसरॉल प्रेजेंट है, ग्लिसरॉल पूरा प्रेजेंट है, दूसरा फैटी एसिड सिर्फ दो ही चेन यहाँ पे प्रेजेंट रहेगी, और तीसरा होगा फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। और इसके दो पार्ट होते हैं, फॉस्फेट हेड जो कि पोलर होगा, पोलर जो होंगे वो ऑफकोर्स सॉल्युबल होगा वाटर के अंदर, और दूसरा क्या होगा, two hydron hydrogen chain tail present होगी, जो कि क्या होगी, नॉन पोलर होगी, मतलब इनसोल्युबल होगी वाटर के अंदर, मतलब हाइड्रोफोबिक होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से इसका structure होगा। अगर हम इस structure में देखने की कोशिश करें तो ये ग्लिसरॉल यहाँ पे प्रेजेंट है और टू फैटी एसिड चेन यहाँ पे प्रेजेंट है। हम इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं इस तरीके से, यहाँ पे फॉस्फेट हम लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया है फॉस्फोलिपिड का। तो फॉस्फोलिपिड जो होते हैं उसमें दो पार्ट प्रेजेंट होते हैं, एक तो हेड रीजन प्रेजेंट होता है, दूसरा क्या प्रेजेंट होता है, टेल रीजन प्रेजेंट होता है, ठीक है। जो हेड रीजन होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, वाटर में सोल्यूबल रहता है, और जो हाइड्रोफोबिक होता है वो वाटर में इनसोल्यूबल रहता है। जो टेल रीजन है वो कौन बनाएगी, ये फैटी चेन बनाएगी, फैटी एसिड चेन बनाएगी, और जो फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है यहाँ पे, ये जो हाइड्रोफिलिक है ये क्या है, ये जो structure है वो बना रहा है। तो हमने जब सेल मेम्ब्रेन पढ़ा था तब हमने ये भी पढ़ा था कि सेल जो मेम्ब्रेन हमारी होती है वो किससे बनती है, फॉस्फोलिपिड से, ठीक है। तो इस तरीके से वहाँ पे हमने स्टडी किया था, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो हमारी जो सेल मेम्ब्रेन है वो किससे बनती है, फॉस्फोलिपिड से, इसीलिए क्या है वो सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, ठीक है। तो इस तरीके से फॉर्मेशन होता है फॉस्फोलिपिड का। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में भी जो है कंटिन्यू रखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next video.